आपका स्वागत है वर्ल्लकॉप के तैयारी कर रहे हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स बता रहे हैं आपको जो आज इंट्रेडे में आपके खराएंगे जोड़दार कमाई लेकिन आज एहम दिन है लेकिन आज इंडिया समी फाइनल में पहुंच जाते हैं तो उसकी तो बात ही अलग नजर आ रहा है और न्यूजिलेंट उसी का फाइदा देखने कुमलेगा लेकिन आपको फिर से मैं याद दिला जाता हूं जब प्रैक्टिस मैच हुआ था तब न्यूजिलेंड इंडिया को हराया था बहुत पहले की बात है लेकिन अभी लेटेस में तो वर्ल्लकॉप की जाता पुरानी बात है इसी टूरमेंट की बात कर रहा हूं मैं और दूसरा मैच जो था वो वाशाओट हो गया था रोहिट शर्मा चल गए ना 25 यह रवर यह बोलता है रोहिट शर्मा चल गए 25 और तो कोई नहीं तो नहीं जीत पाए तो यह की फैक्टर नहीं है काफी वो जो खिलाडी है वो खुद भी कहते हैं कि हमें समझ नतबता नहीं कौन सी अरिस्मेटिक लगाते हैं उसमें वो किसी को समझ नहीं आता है लेकिन ग्लोबल कुछ राहत है कि वानवे ट्राक पर टूटर है बजट के बाद अब अब दो वो एफपाइस वाली जो बात थी उस आज देखें एशियन मार्केट्स खुले तो अच्छे थे लेकिन उपनी स्तरों पर टिकना काफी मुश्किल पढ़ रहा है जाता है कि अशियन मार्केट्स की बात है नेकिए अपनी बढ़त को थोड़ा सा मेंटें जरूर तरहा है लेकिन हैंक्सेंग और शांगई जहां ख अगर आप फिलहाल देखें अभी के जो लेवल्स हैं एजएक निफ्टी में वो आप देखें लाल निशान देखने को मिल रहा है साड़े पांच पॉइंट के आसपासी गिरावट है बड़ी गिरावट नहीं है लेकिन हाँ अगर आप उपरी सरों से देखेंगे तो एक समय ग्यारा पांच पॉइंट के आसपास के लेवल्स भी देखने को मिल रहे थे तो वहां से 20-25 पॉइंट जो निकले है एजएक निफ्टी में वो कहिना कहीं दर्शाता है कि अभी भी प्रेशर देखने को मिलेगा सफाई आना बहुत इंपॉर्टेंट था अभी भी वो कह रहे हैं कि किसी क्लारिफकेशन की जुरूरत नहीं है अगर जुरूरत पड़ी तो संसत में चर्चा होगी तो यह अपने आप में दर्शाता है कि वो जो 40,000 क्रोड रुपे चाहते हैं वो FI से, FPI से उसको लेके वो बहुत सो निश्च देता है कितनी मार्केट क्याप साफ हो जाएगी उस चक्कर में 40,000 क्रोड कमाने के चक्कर में लेकिन ठीक है आज बहुत बड़ी गरावट कोई नहीं तो दो तरफा ट्रेट निकलेंगे वो बहुत समच की होगा और आज जहां बिक्वाली होगी न फिर वो पूजिशनल सेल काउस मनते होगे चली लेकिन कल ये जो डैमेज हुआ था मारुति सुजुकी में बिकवाली की काल बिकवाली की काल थे तमाम स्टोंक में टागेट शे करें अब पहले से प्रीयेप कर रहे हैं पहली बार ऐसा हुआ हुआ कि सेल कॉल सापने जाद उतारी थी और हूब हुआ ही मार्किट में देखने कुमला भी है छे स्टॉक सेल के आपने बताय थे लो पाड़ बतायते और पर फिर से एक sell cost होंगे ति भले यह पांच पॉइंट दिखा रहा हूँ लेकिन जब तक यहाँ पर trade setup strong नहीं होता, traders की conviction नहीं लॉटती, फश्टी करन नहीं आजाता financial ministry की तरह से तब तक यह market buy zone पर नहीं रहेगी, buy zone बहुत ऊपर निकल के आते हैं अभी, लेकिन फिलाल overhang रहेगा तो पहले उताइए कितने sell हैं आज, कल आपने 8 sell उता रहे थे, आज भी 8 हैं, तो 2 buy मतलब आज वसे ना, जैसी आपको targets बनती रहें, आप stop losses ट्रेल करते चलिए, क्योंकि already बहुत जादा अच्छा कल करना मेरा एक ही performer है, मैंने हैवल्स में short करने की राय दी थी, budget के जो announcement हो के अधार पे, short ही call चलते हो दिखे थे, कल की जो जहां तक बात है, तो हैवल्स में 5% के आजपती कम्सोरी थी, बाकि मैंने balance किया था थी, आपर ठीक है, sell calls अभी बजार में पकड़ है, जो है, वो मजबूत है, लेकि शुरात मैं आपको बता दूँ कि पहला stock है PVR, इस पे भी बेक्वाली करके चल सकते हैं, देखिए, अब आपको stop losses लगाने होंगे deep, वो इसलिए कि कल के सेतर में already set up बहुत सारे stocks पर daily charts पर week हो गया, जब भी daily charts पर ऐसे week निस होती है, या तो PVR को करें short, इसलिए मैंने थोड़े आपको stop losses आपको थोड़े ऊपर के दिये हैं, 1645 ये stop loss रखना होगा, लेकिन 1600 के नीचे जाने की probability PVR पर बहुत strong है, 1580 ये target लेकर positional sell करिए, या पर किसी भी तरीके से आप higher levels पर बिकवाली कर सकते हैं, तो इस stock में बिकवाली करिए, structure week बिक है, daily charts पे बहुत जादा कल setup जो है, बहुत सारे stocks का derivative market में बिगड़ा है, उच्छाल आए, तो बेचिए इन levels पे सलानी होगी, इसके लावा राम को सीविंट, एक और stock जहां पर huge unwinding कलके सतर में, in fact इस positions unwind होई रहे हैं, यानि कि traders का interest तो है इनी तेजी के side पर, जब त daily chart पे अगर यहां पर बिगड़ा है, इसमें sentiment, तो कोई उच्छाल आए, तो बेचिए, 728 के target के लिगए, अच्छा रजयत, आपके पास 8 sell हैं, मेरे पास 7 sell हैं, तो जो 3 buy है न, पहले आपको 3 buy बता रहता हूँ, जो hangover न, खतम हो जाएगा buy calls का, फिर आपको दिरे-दिरे करके सारी sell falls आपके सामेर रखूंगा, पहला नाम जो मेल इसमें, वो है NHPC का, ये आप खरदारी करके चल सकते हैं stock, दो रीजन है, पहली बात तो हिमाचिल प्रदेश में इनका जो एक power plant है, जो रख रखाव, यानि की maintenance की वज़ए से बंध था, 16 October 2018 से, उस पे जो काम का ज प्रदेशन होता है, या बंध पड़ा हुआ दूपारा शुरू होता है, तो उसे market पॉसिवली लेने की कोशिश करता है, तो ये एक पॉसिव बात है, दूसरी बात, आप इनका shareholding pattern देखिए, government of India ये प्रेजिडेंट आप इंडिया की shareholding देखेंगे, तो करीब 58 फीज़ होता है, दुबारा जो बंध पड़ा था, और दूसरी बात, यहाँ पर कोई hangover नहीं है, कि कोई हिस्सा विक्री होती हो दिखेगी, तो NHPC अगर आपको low levels पर मिल जाए, तो accumulate करके चल सकते हैं, किसी भी trade में उतरें आज के लिए, जो भी 10 stocks आपको बताए जा रहे हैं, 20 stocks ग मेग मनी और्गैनिक्स का, देखें, इनकी एक subsidiary है, मेग मनी फिन कैम, इनोंने commercial production शुरू किया है, क्लोर मेथेन का, यहाँ पर भी देखें, जो एक नया प्लांट शुरू हुआ है, उसका impact आप देखें, स्टॉक में साफता और पर देखने को मिल सकता है, कुछ ऐसे चुन जो टागेट है, वो 65 रुपे तक के भी देखने को मिल सकते है, चले लेकिन स्टॉक होगा, एक्विटास, यह reverse gear में आया है, तेजी पकड़ रहा था, यह स्टॉक धीर धीर करके चर रहा था, और उसने हाई भी बनाया, बीते तीन दिन का हाई देखें, तो 123,90 का है, लेकि मनापुरम का सेट अप बे बिगड़ा है, दिली जाट्स पे यह हुआ है, वीक कल तो, इस महीने, इस स्टॉक में बहुत ज़़धा बिकवाली देखने को मिल रहा है, गुद्धा ये इसके साथ भी है, 137 की क्लोजिंग दिखाई थी, उसके उपर की क्लोजिंग कभी दिख कि दरसल इकरा ने एक जो रेटिंग इनकी रियफर्म करी यानिकी बरकरार रखी है, तो दूसी बात ये भी है कि जो आउटलूक रखा गया है, लॉग टर्म रेटिंग के साथ साथ, वो स्टेवल से बढ़ा कर पॉजिटिव किया गया है, तो रेटिंग तो बरकरार है, ले किया गया है, तो यहां हो सकता है कि बादार कहिना की स्टॉक को रिवार्ड करता हो, दिखे को कि कुछ चुनिंदा स्टॉक सी ऐसे होंगे, जो कि न्यूस फ्लो के अधार पे, या तो फिर जहां पे अच्छे फंडामेटल सांट की बेसिस पे यहां पे खाइदारी बनती हो अब बारी है, सेल कॉल्स की, पहला नाम है यहाँ पे, HDFC लिमिटेट का, अब आप कहेंगे, इसमें तो को फंडामेटल को लेकर दिक्कते हैं ही नहीं, फिर यहाँ पे बिक्वाली के नहीं क्या दिक्कत है, दिक्कत यहाँ पे है, एफपीईस की जो होल्डिंग है, आप इ यह स्टॉक अब भी देखिए, आप काफी आपको स्टेबल नजर आएगा, कल गिरा नहीं है, तो यहाँ पे जो गिरावट की गुंजाइश है ना, जिससरा का स्टेक है एफपीईस का, उस लिहाँ से गिरावट की गुंजाइश काफी जादा नजर आती है, अगर यह गिर आज के लिए, तो फिर जो नीचे की और टागेट्स हैं, वो बाइसो रुपे तक के भी आए तो मुझे कोई हरानी नहीं होगी, आप बाइसो चालेज, उसके बाद बाइसो बीस, बाइसो दस तक के दोंस के लिए अप्रोच कीजिए, लेकिन स्टॉप प्लस टेक रखिए, लेकिन हिम्मत करके फिर से एक बाइकॉल वो है एनाइटी टेक पे वो इसलिए क्योंकि गिरने की गुंजाइश कम होगी, यानि कि लिमिटेड डाउनसाइड रिस के स्कॉफ स्टॉप के लिए रहेगा, चड़ने की प्रॉबिल्टी इसलिए क्योंकि ओपन ओफर 15 अगर यह ओपन ओफर के जरिये, तो अगर यह ओपन ओफर का प्राइज ही 1394 का है, तो फिर डाउनसाइड रिस्ट खत्म हो जाती है, उस लिहाज से चड़ने की प्रॉबिल्टी 1355-1365 तक के ट्रेड आप बना सकते हैं, अगर मौका मिल गया तो 1304 का लगा लिए एक स्टॉ प्लॉस, तेजी की कॉल है, अवर्ड भी कर सकते हैं, लेकिन इस सिर्फ खबर के बल्बूते एक बाइपाल. वाली स्टॉक्स हैं, जहां पर बहुत जादा होल्डिंग है, उनकी वहां पर हो सकता है कि बिक्वाली काफी तीवर देखने कुमले आज की सेशन में, क्योंकि कल जो क्लरिफकेशन आया है, उसमें कोई भी राहत, एक टैक्सेशन मामले में वित्मंतरी निवनास की तरह मने नहीं दी है, तो उस लिहासे UPL में विक्वाली करें, तो 640, उसके बाद 620 सके जोन के लिए आप अप्रूच कर सकते हैं, 670, फिर से कह रहा हूँ जो stop loss है, उसे strictly 670 के आज़ पास मेंटिंग करके चलें, चलें फटवर से देखते हैं, रीकाप, शुरुआत मैंने विक्व स्टॉक्स कमजोर होई हैं, जो बजाज फिनस, बजाज फिनसर भी अपनी चाल नहीं समाल पाए, एक्विटास जैसे स्टॉक्स तो वीक होने ही थे, 112 कर लक्षे, 119 का लगाई, एक स्टॉप लॉस, मननापुरों फिनस पे 123 का टागेट, 132 का स्टॉप लॉस, लेकिन ये ली चार्ट के तमाम स्टॉक्स हैं, वीवर, कोई भी बाउंस आ जाता है, यानि क्यों चाल आता है, तब बेची, रिस्क रिवार्ड रेशो आपके फेवर में रहेगा, एनाइटी टेक में ओपन आफर खुलने की ख़बर है, 1394 वे दाम है, 1355 का आज के लिए टागेट खर स्टॉक्स है, जो आटलूक है, उसे स्टेबल से बढ़ा कर पॉजिटिव किया है, 800 का लक्षे है, 770 का आप स्टॉक्स रखे, HDFC, हाई FPI होल्डिंग वाली कंपनी है, 12% ज्यादा हिस्सा उनका है, 2210 का टागर लेकर इसमें आप शॉट करें, 2285 का स्टॉक्स रखे, UPL में भी 43% से ज्यादा स्टेग ए FPI है, 620 का टागर लेकर बिकवाली करें, 670 रुपे का स्टॉक्स आज के लिए मिंटिंग करें, जोली हुई है, लेकिन क्योंकि बजार हमें ही दबाब रहेगा, तो इसमें और दबाब बढ़ सकता है, चोला इंवेस्मेंट, एक और स्टॉक NBFC स्पेस पे जहां पर कल के सतर में बिकवाली शुरूई, अब 266 तक के लक्ष रखी हैं, और 282 का लगा कर एक स्टॉप लॉस, चोला इंवेस्मेंट पर भी शॉर्ट कॉल, बिकवाली की कॉल रहेगी, किसी उच्छाल में बेचेंगे, तो इसमें बेचेंगे, तो इसमें में भी शुरुवात NBFC से करी थी, अब फिर से PSV नेम है, कोल इंडिया, इसी किसा शुरुवात करना चाहूँगा, लेकिन यह बिकवाली का टेड है, कल भी अगर आप देखें, यहाँ पर बिकवाली काफी जादा बनती हैं, दो फैक्टर्स हैं, एक तो FPI's का stake इस company में भी देखें, तो 9 फीज़ी के आसपास का है, दूसरा, यहाँ पर अगर आप देखें, तो विनिवेश का डर भी जो है, वो काफी जादा है, इन फैक्ट 5 पसंद के आसपास की सिज़ारी सरकार की बेख सकती है, यह हमेशा होता है, जब भी यहाँ पर दाम उपर की और देखने को मलता है, तो कल उसी का डर अगर आप देखें, स्टाक में प्ले आउट होता हो, देख भी रहा था, अगर FPI's की बिक्वाली भी हावी होगी, तो फिर तो काफी नीचे के लेवल से स्टाक में देखने को मल सकते हैं, मैंने कंजरवेटिक टागेट जी हैं, दूस्टो पच्चिस रुपे के आसपास के, लेकिन फिर से कह रहा हूँ, स्टो पच्चिस रुपे के आसपास के स्टेक्टली आज के लिए आप फॉलो करके चल सकते हैं, पचास और उसके बाद 3310 तक के भी देखने को मल सकते हैं, लेकिन फिर कह रहा हूँ, स्टो प्लॉस इसको बहुत स्ट्रिक्टली आप फॉलो कीजिए, अगर आप स्मार्ट टेडर्स हैं, तब भी कोई भी सेलिया बाइकॉल इनिशेट के लिए आज के लिए हैं, अच्छा, फार्मा स्टॉक में मिली जूली खबरे आ रहे हैं, ग्लेनमार्क जैसे स्टॉक में पॉजिटिव खबर है, बहुत सारी USFDA के अप्रूवल की खबर मिलके आई है, लेकिन फार्मा स्टॉक का स्ट्रॉक्चर वीक है, डिवस लाप्स को बेच सकते हैं, 1545 के टागेट के लिए बेचें, 1585 के लगाकर एक स्टॉप लॉस, बेचने की सिलाध डिवस लाप्स और बालकृष्ण इंडस्ट्री, एक साल के लो पे चल रहा है यह स्टॉक, यहाँ पर और बिक्वाली एग्जाजरेट हो सकती है, इन अगर आप देखें, क्रूड के प्राइज इस स्टेवल है, करंसी वीक, कल की सेशन में भी आप देखें, रुपया कमजोर हुआ था, आप जिस तरह से यूएस में रेट कट की होप कम होती हुए दिखरी है, डॉलर मजबूत हो रहा है, तो अगर क्रूड स्टेवल भी रह है, बिक्वाली कीजिए, 275 का टागेट आज के लिए 286 रुपय के आसपास का स्टॉपरस रखें, और टाइटन एक नाम है, जिसमें आज आप बिक्वाली करके चल सकते हैं, उन्होंने अपने ऑपरेशनल हाइलाइट सामने रखें, ज्वेलरी सेग्मेंट की ग्रोध 13 पी होती हो दिख सकती है, तो Q2 और Q3 वैसे भी इससा से सोने की कीमते बढ़ रही है, मांग को लेके कंपनी अलड़ी कह रही है कि जो डिमांड आटलूक है वो काफी वीक है, तो उसलिए आज से इनका जो गाइडेंस मीट करना काफी मुश्किल होता हो दिखेगा, बोकिंग हा मार्केट क्योंकि बजट से पहले ही टाइटन में शॉट बनने शुरू हो गया था, बहुत भारे भीकवाली देखी, तो देखा विछले हफते ट्राक कर रहा है, बजट के बाद के बाद के बढ़ कीजिए, तो बढ़ा के लिए आई, तो बढ़ा के लिए आई, टाइटन अगर आज के दिन के लिए भी चड़ा स्टॉक तो पहले तो रखिए 1164 का एक स्टॉप लॉस, 1195, 1200, जो कि कल टागेट देगे थे, वही टागेट लेकर आप कोल गेट में खरदारी कर सकते हैं, डिफेंसिव ले है, बजार में कोई भी रिवर्स, रिवर्सल आया दावेदा रहेगा तेजी का. यह आप निचे की और टागेट लेके चलिए, इसमें शॉट करके चल सकते हैं, 1200 पैसेट रुपे का स्टॉप लॉस. 94 इस भाव पे आ रहा है open offer, 1355 के लक्षे के लिए खरीदा जा सकता है, 1304 का लगाई एक stop loss, अब इसमें downside risk हो गया, खत्म. एकसिस बैंक, चोला इंवेस्मेंट, यानि की financial stocks आज भीवीख हो सकते हैं, लेकिन आज बजार में ऐसा लग रहा है, दो तरफा trades देखने को मिलेंगे, तो strictly stop loss इसको follow करना होगा आपको, एकसिस बैंक, चोला इंवेस्मेंट बेक्वाली की call है, और डिविस लाप 1545 के लक् सकते है, 1164 के लगाई, एक stop loss. इसके साथ कोल इंडिया, एक तो FPI's का 9% हिसा है, और विनिवेश का डर भी है, यहां पे, तो कोल इंडिया में, कल की बिक्वाली के बाद, आज भी 255 के लिए शौट करके चल सकते हैं, बजाज पनाइस, कल भी गिरा था, आज भी गिरेगा क्योंकि हो सकता है, जो FPI's का stake 21 किस पसन के आज पसका, वो स्टॉक के लिए दिक्कत की बात बनता हो, दिखे, 3310 का टागर लेके विक्वाली करें, OMC's में HPCL पे शौट करें, 275 रुपे का लक्षे होगा, टाइटिन के जो अप्रेशनल हाईलाइट्स आई हैं, वो वीक हैं, तो गाइडेंस मेंटेन करना म खब दोमाईब करना मुपे ऑागर एप लाकर होगा बना हो, भाइडेंस में तो घर ज दूटी और। झालाइब सेटेज़ सावाली करें, Šारफे रुपे का वीक का वीक हैं, वीक्वाली मुपे।